नमस्कार दोस्तों दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर पाकिस्तान से आ रही है कि पाकिस्तान की कोर्ट ने हाफिज़ सईद को कुख्यात आतंकी हाफिज़ सईद को 31 साल की सज़ा सुनाई है दोस्तों। दोस्तों, पाकिस्तान की जो आर्मी है, इस तरीके से एक दिखावा करना चाहती है, क्योंकि दोस्तों, पाकिस्तान अभी एफएटीएफ के ग्रे लिस्ट में है और पाकिस्तान की आर्मी भी चाहती है कि पाकिस्तान एफएटीएफ के ग्रे लिस्ट से बाहर निकल जाए। इसीलिए पाकिस्तान की आर्मी की तरफ से ये प्रयास किया जा रहा है, ये दिखाने की कोशिश किया जा रहा है कि पाकिस्तान आतंकवादियों पर एक्शन ले रहा है, पाकिस्तान आतंकवादियों के विरोध में एक्शन ले रहा है। जैसा कि दोस्तों, हाफिज़ सईद जो कि पाकिस्तान का आतंकवादी है, इसने भारत के, भारत में बहुत ही वारदातों को अंजाम दिया है। जैसा कि दोस्तों 2008 में जो जो मुंबई में अटैक हुआ था, उसमें हाफिज़ सईद का बहुत बड़ा हाथ था। उसके बाद दोस्तों 2006 में 2006 में दोस्तों एक अटैक हुआ था भारत में। जैसा कि दोस्तों 2006 में मुंबई के ट्रेन में धमाके हुए थे, उसमें भी दोस्तों हाफिज़ सईद का हाथ था। और 2001 में जो संसद में हमले हुए थे, इसमें भी दोस्तों हाफिज़ सईद का हाथ था हाथ था दोस्तों। जैसा कि दोस्तों मुंबई में जो 2008 में अटैक हुआ था, उसमें दोस्तों लगभग एक सौ वन सिक्सटी फोर नागरिक मारे गए थे, जिसमें कि छः अमेरिकी नागरिक भी थे। जैसा कि दोस्तों <clears throat> ये हाफिज़ सईद जो कि लश्कर तैयबा का सरगना है, लश्कर तैयबा का आतंकी है और इसने बहुत ही आतंकवादी घटनाएँ भारत में की है और उसका मास्टरमाइंड भी रह चुका है और उसमें मास्टरमाइंड की भूमिका में भी रहा है दोस्तों। और दोस्तों पाकिस्तान के तरफ से आतंकी हाफिज़ सईद को जो सज़ा सुनाई गई है, जो 31 साल की सज़ा सुनाई गई है दोस्तों, ये सिर्फ दोस्तों दिखावा है और इसके थ्रू पाकिस्तान की आर्मी ये दिखाना चाहती है, पाकिस्तान की आर्मी अमेरिका को ये दिखाना चाहती है कि पाकिस्तान आतंकवादियों के खिलाफ कार्रवाई कर रहा है और इसी के एवज़ में वो चाहता है कि उसे एफएटीएफ के ग्रे लिस्ट से बाहर निकाल दिया जाए, क्योंकि दोस्तों पाकिस्तान में जिस तरीके से आतंकवादी <coughs> खुलेआम घूमते हैं और पाकिस्तान पाकिस्तान के सरजमी से जिस तरीके से आतंकवादी घटनाएँ भारत में और भी कई देशों में जो हो रही है, जैस इसी कारण दोस्तों पाकिस्तान को अमेरिका द्वारा ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया है और जिसके कारण दोस्तों उसकी आर्थिक स्थिति खस्ता हाल हो गई है। और इसी कारण दोस्तों पाकिस्तानी आर्मी चाहती है कि किसी भी तरीके से वो ग्रे लिस्ट से बाहर निकल जाए। इसीलिए पाकिस्तानी आर्मी ये दिखावा करने की कोशिश कर रही है कि वो पाकिस्तानी आतंकवादियों पर कार्रवाई कर रहा है। दोस्तों, पाकिस्तान हमेशा से आतंकवाद का सहायता लेकर जम्मू कश्मीर में बहुत बार और अभी भी जम्मू कश्मीर में आतंकवादी घटनाएँ पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान की आर्मी द्वारा पाकिस्तान में जो आतंकवादी पनप रहे हैं, उन आतंकवादियों के द्वारा पाकिस्तानी आर्मी कश्मीर में आतंकवादी घटनाएँ कराती रहती है और पाकिस्तान के आर्मी की ही देन है और उसके द्वारा जो आतंकवादी पैदा किए जाते हैं, वो आतंकवादी कश्मीर में आतंकी घटनाएँ, घटनाओं को अंजाम देती है दोस्तों। और ये पूरी तरीके से पाकिस्तान की आर्मी द्वारा कंट्रोल किया जाता है। और यही कारण है कि दोस्तों, भारत इसका हमेशा से विरोध करता है और भारत के प्रयास से ही पाकिस्तान एफएटीएफ के ग्रे लिस्ट में गया है। दोस्तों, इसी तरीके से यदि भारत चाहे और अमेरिका चाहे तो पाकिस्तान को ब्लैक एफएटीएफ के ब्लैक लिस्ट में भी दोस्तों दोस्तों, अभी हाल में ही <coughs> दोस्तों, अभी हाल में ही जिस तरीके से पाकिस्तान के आर्मी द्वारा जिस तरीके से अमेरिका के पक्ष में जो बात कही गई, अमेरिका के पक्ष में जो बात कही गई, अमेरिका को खुश करने के लिए पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने खुले तौर पर रशिया का जिस तरीके से यूक्रेन पर जो इन्वेजन है उसका विरोध किया और उसने ये बात दोहराई कि अमेरिका के साथ पाकिस्तान का बहुत ही पुराना रिश्ता है। इस बात को जिस तरीके से पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने दोहराई है, ये साबित करता है कि दोस्तों आगे चलकर पाकिस्तान अमेरिका के हर बात को मानेगा और हर बात पर अमल करेगा जो अमेरिका उससे करवाना चाहेगी। और ये इस वक्त हम ये भी कह सकते हैं दोस्तों कि इस वक्त पाकिस्तान पूरी तरीके से प्रो अमेरिका हो चुका है और इस वक्त आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान के रिश्ते भारत से भी धीरे धीरे सुधरने लगेंगे और धीरे धीरे भारत के नज़दीक भी आने लगेगा। वो इस पर निर्भर करता है दोस्तों कि अमेरिका उससे क्या करवाना चाहता है। अमेरिका जो भी कहेगा, पाकिस्तान उसके अनुसार ही सभी कुछ करेगा। पाकिस्तान को यदि अमेरिका ये कहेगा कि आप भारत के करीब जाइए तो वो करेगा। जैसा कि अमेरिका, पाकिस्तान अभी, पाकिस्तान को अमेरिका का रखैर भी कह सकते हैं दोस्तों, क्योंकि वो उसी तरीके से है। धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए। मेरे वीडियोस यदि आपको अच्छे लगते हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और अपने मित्रों में शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, और कमेंट ज़रूर कीजिएगा।